कंपनी में कहीं तो वो मेरा माँ बाप है।
तो रोना क्यों? रो के क्या होगा बोलो।
Hey guys welcome back my channel Puja dot Ashu seventeen तो गुड मॉर्निंग आप सबको, और अभी बज रहा है ग्यारह पंद्रह तो हम उठे थे। ऐसे नौ बजे उठे थे, फिर मेरे हबी ऑफ़िस जा रहे थे तब। फिर हम लोग सो गए, फिर उठे दस बजे मतलब हम नहीं उठ रहे थे, आरवी उठ गई थी। तो इसको देखकर फिर हम भी उठ गए, फिर मेरे हबी अभी जस्ट आए ऑफ़िस से। अभी वो वॉशरूम गए हैं। तो घर का काम अभी कुछ नहीं हुआ है, हम आरवी के साथ खेल रहे हैं।
तो आरवी उठते के साथ बदमाशी शुरू कर दी, इसका रोज़ का यही है। और यहाँ ग्यारह बज गया है तो आजकल आरवी जल्दी उठ जाती है, जल्दी सो जाती है। कभी कभी ही लेट से सोती है, पर अब परेशान उतना नहीं करती। और उठते के साथ हम उसको प्यार करने लगे, तभी अचानक मिट्ठू पेट पर आ गया और मिट्ठू को देखते के साथ आरवी पूरा खुश हो जाती है और उसको पकड़ने के लिए दौड़ पड़ती है। फिर हम सोचे कि आज आपको पूरा एक एक चीज़ हम दिखाएँगे, क्योंकि आप लोग बोलते हो कुछ इंटरेस्टिंग करने के लिए। तो हम बोले कि ठीक है, कोई कैमरा पकड़ने वाला नहीं है, पर हम स्टैंड बाई करके कैमरा को सब चीज़ रिकॉर्ड करूँगी आज। तो यहाँ पे कैमरा लगाकर हम ब्लैंकेट सजाने लगे और आरवी मुझे बहुत परेशान कर रही थी, उसको लगता है कि हम उसके साथ खेल रहे हैं, वो बार बार परेशान कर रही है। हमारे बेटा तुम बैठ जाओ, हमको ब्लैंकेट सजाने दो, नहीं तो बहुत लेट हो जाएगा। फिर वो देखिए उसका शरारत तो कभी ख़त्म ही नहीं होता है, जब वो सोती है तभी हम लोग शांति से थोड़ा रिलैक्स हो जाते हैं, वरना दिन भर ये कभी गिराओ कभी वो गिराओ। और फिर यहाँ पर आरवी थोड़ा बिज़ी हो गई तो हम फटाफट सोचे कि चलो ये सारा बेड हम क्लियर कर देते हैं। तो फिर ये भी दस या पाँच मिनट का ही है। फिर आरवी इसको ख़राब कर ही देगी, बेड इतना क्लियर रहता ही नहीं है। फिर हम अभी के लिए इसको क्लियर कर दिए और सारा खिलौना उसको निकाल कर दे दिए कि तुम थोड़ा इसमें बिज़ी हो जाओ और मुझे टाइम दो, मैं तब तक रूम क्लीन कर लूँ। फिर उसके बाद रात का दूध का बॉटल था आरवी का, वो हम अभी आजकल इसको दूध पिलाने का कोशिश कर रहे हैं रात को, तो खैर वो हम हटा दिए किचन में। उसके बाद आरवी के डैडा आज घर पे ही थे, कुछ ऐसा हुआ था, हुआ जो आप लोग को ब्लॉग में पता चलेगा आगे। तो यहाँ पर आरवी के डैडा कपड़ा लेकर आ गए थे और मैं कपड़ा सारा सजा दी। फिर आरवी के डैडा बोले कि मैं आरवी को लेकर छत पे जा रहा हूँ, तुम अपना सारा काम आराम से कर लो जो जो बाकी है।
तो यहाँ पर मिट्ठू लोग को हम फटाफट वॉशरूम में रख कर आए और यहाँ पर साफ़ करने लगे, क्योंकि वो लोग को खाना पीना खिलाती हूँ तो गिरा रहता है तो गंदा हो जाता है। तो ये ये मेरा रोज़ का ही काम है। उससे पहले आप लोग प्लीज़ पूरा ब्लॉग देखिए, लाइक कमेंट सब्सक्राइब कीजिए और प्लीज़ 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 सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मेरे पेज को फॉलो ज़रूर कीजिए प्लीज़। ये क्योंकि हम आप लोग के लिए ही इतना मेहनत करते हैं, रात को जग जग कर ब्लॉग बनाते हैं, तो प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब करना मत भूलिए। यहाँ पर छोटी मिट्ठू लोग को हम साफ़ सुथरा कर दिए, फिर बड़ी मिट्ठू लोग अंदर नल के पास बाल्टी उस पर ये लोग नहाती है सुबह सुबह, तो छोड़ देती हूँ मैं कुछ देर के लिए। फिर पिंजड़ा साफ़ करके वॉशरूम हम धो देते हैं। ये मेरा रोज़ का ही है क्योंकि मुझे अच्छा लगता है साफ़ सुथरा। तो ये वॉशरूम हम साफ़ करने लगे और फिर फटाफट साफ़ करके हम सोचे कि चलो आज जल्दी से फ्रेश हो जाते हैं। तो पिंजड़ा हम साइड कर दिए धो धा के, फिर हम ब्रश करने लगे। ब्रश करने के बाद हम फ्रेश हो गए। आरवी के डैडा बोले कि तुम आरवी को खिलाओगे या हम खिला दें? हम बोले आप ही खिला दो आज। तो वो आरवी को खाना खिलाने के लिए आएँगे थोड़ी देर में। तब तक हम सोचे आरवी बैठी हुई है, मुझे देख रही थी। मैं फटाफट गई कूड़ा फेंकने के लिए क्योंकि कूड़ा बहुत भर चुका था। यहाँ पर आरवी के डैडा आ गए आरवी को खिलाने के लिए। उन मतलब इनको जब भी टाइम मिलता है ये आरवी को खाना खिला देते हैं अपने हाथों से। और ये मैडम भी बहुत नखरा करती है पर खा लेती है अच्छे से, और उनको खिलाने में भी अच्छा लगता है अपनी बेटी के साथ टाइम स्पेंड करने में। वैसे मैं बहुत लकी हूँ जो मुझे ऐसा हस्बैंड मिला है। वैसे तो हम लव मैरिज किए हैं, खैर सबके पति इतना सपोर्ट नहीं करते। घर हो, बर्तन हो, कपड़ा हो, सब चीज़ में ऐसा कोई चीज़ नहीं है जो सपोर्ट ना करे। वैसे भी मैं इनको कभी नहीं बोलती कि आप मुझे करो ये किसी चीज़ में हेल्प। वो खुद बोलते हैं कि तुम ये काम रहने दो, वो काम रहने दो, मैं कर देता हूँ। बाबू है छोटी तो ज़्यादा पानी का काम करने से उसको प्रॉब्लम होगा। और वैसे मेरे घर में सिर्फ हम और मेरे हबी और आरवी, तो तीसरा कोई है नहीं संभालने वाला, मतलब चौथा कोई है नहीं, अभी तो तीसरा आरवी आ चुकी है। तो मेरे हबी बोलते हैं कि हम नहीं साथ देंगे तो कौन देगा, जब फैमिली हम लोग साथ रहने लगेंगे तब बात का बात है। तो हम भी, हमको भी अच्छा लगता है कि चलो मेरे हस्बैंड इतना हेल्प करते हैं। तो यहाँ पर आरवी खाना खा ली और हम भी कूड़ा वगैरह फेंक कर बाल्टी वॉशरूम में रख दिए, बाद में धुलाएगा।
आरवी यहाँ पानी पी रही है। फिर हम लोग उसके बाद सोचे कि चलो अब जल्दी से ब्रेकफास्ट कर लेते हैं। तो आरवी को पानी पिलाकर देखिए कैसे पिला रहे हैं वो। पी लो पी लो, पानी पी लो, जल्दी से, मम पी लो। तो आरवी भी बहुत एक्टिंग करती है, बहुत समझती भी है उनकी बातों को। और इसको जब भी बोलेंगे हम मम्मा बोलो तो बोलती है पापा पापा। बोले मम्मा बोलो, पापा। और पापा तो पापा ही बोलती है और मुझे मम्मा का जगह बोलती है मैम मैम। और हम लोग को इतना हँसी आता है सुनकर कि पापा फटाफट निकल जाता है, लेकिन मम्मा नहीं, मम्मा का जगह मैम। तो यहाँ पर छत पर हम आए थे, मोटर चालू कर दिए थे वो। तो हम देखे भरा है कि नहीं भरा है। तो अभी भरा नहीं तो हम सोचे कि चलो नीचे यहाँ पर तो आरवी के डैडा आरवी को खिला दिए। हम आरवी को गोद में ले लिए थोड़ा चुम्मा उम्मा लेने के लिए मतलब किसी उसको प्यार करना मतलब मुझे बहुत अच्छा लगता है, हम दोनों को भी बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि आखिर हम लोग की जान तो यही है। तो यहाँ पर आरवी के डैडा चाय निकालने लगे और बोले कि चलो अब जल्दी से नाश्ता कर लो, बहुत लेट हो चुका है। तो हम बोले कि ठीक है। वैसे हम आरवी के डैडा का कभी किसी भी चीज़ में कोई फरमाइश नहीं है, जो दो वो खा लेते हैं, उनका ये नहीं है कि नहीं ये नहीं वो नहीं। कभी कभी मैं सोई भी रहती हूँ तो वो मुझे डिस्टर्ब नहीं करते, क्योंकि वो जानते मैं रात भर जगी रहती हूँ तो सुबह उठना मेरे लिए पॉसिबल नहीं होता है। तो यहाँ पर वो बैठ के खा रहे हैं, कभी कभी वो खड़े खड़े खाते हैं, आज उल्टा हो गया, आज वो बैठ के खा रहे हैं और हम खड़े खड़े खा रहे हैं। और आरवी यहाँ पर देखिए कैसे कर रही है, मुझे भी गोदी लो। पर आरवी के डैडा बोले कि नहीं ऊपर टंकी चालू है, हम आ रहे हैं, तुम आराम से नाश्ता करो, मैं ऊपर से बोलूँगा तो तुम बंद कर देना। तो वो बोले बंद कर दो, तभी हम मैं उठ कर गए और बंद करने बंद कर दिए। फिर यहाँ पे देखिए हम गप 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 करके जल्दी जल्दी खा रहे हैं, क्योंकि आज सैटरडे है और खिचड़ी बनाना था, आरवी का खाना भी बनाना था। फिर हम नाश्ता कर लिए और हाथ धोकर पानी पीने के लिए फ़िल्टर से पानी ले रहे हैं। फिर पानी पीकर हम चाय पिए, चाय पीकर सोचे कि आरवी का जल्दी से ये फटाफट मालिश कर देते हैं। और इसके बाद आप लोग जैसा शुरुआत में देखें आरवी के डैडा के साथ कुछ ऐसा चीज़ हो गया। अगर आप लोग का कमेंट वैसा कुछ आया तो हम ज़रूर बताएंगे क्या हुआ। वैसे आरवी के डैडा बहुत स्ट्रॉन्ग है, मैं तो आ, बहुत इमोशनल लड़की हूँ, छोटा छोटा बात पे मुझे रोना आ जाता है, पर आरवी के डैडा बहुत स्ट्रॉन्ग है, वो जल्दी रोते नहीं हैं। लेकिन आज कुछ ऐसा हुआ जो उनके आंसू निकल गया, तो वो अपना दिल का बात मुझसे शेयर करने लगे थे वहाँ पर। फिर आरवी को लेकर हम जल्दी से सारा कपड़ा उसका खोल कर मालिश करने लगे। यहाँ पर विटामिन डी हम आरवी को पिला रहे हैं, जो एक साल तक बच्चों को पिलाया जाता है। फिर तेल सर पे रख के उसका मालिश कर रहे हैं। यहाँ पर आरवी के डैडा बात कर रहे हैं उसी चीज़ में किसी से। आरवी का देखिए यहाँ पर मालिश फटाफट हो गया। अब आरवी यहाँ पे खेल रही है।
तो हम सोचे कि चलो अब आरवी को सुलाते हैं। फिर उसको सुलाकर आरवी के डैडा को हम दे दिए और बोले कि आप बैठो और हम चले किचन में। किचन की तरफ़ गए और जाकर आरवी का खाना हम चढ़ाने लगे, क्योंकि आरवी का खाना पहले बन जाता है तो सही रहता है। फिर आरवी का खाना चढ़ाकर हम गए नहाने। नहा कर आए। नहा कर आकर हम रूम में आ गए और आरवी के डैडा को बोले कि जाओ आप नहा लो। तो वो चले गए थे नहाने और फिर उसके बाद हम आ गए किचन में नहाकर। जब वो आए तो आरवी को हम उनको देकर हम आ गए थे किचन में हम लोग का खिचड़ी बनाने। खिचड़ी जब बना लिए फिर हम उनसे पूछे कि चिप्स वगैरह भी छान दूँ, तो वो बोले हाँ छान दो। तो यहाँ पर पापड़ और चिप्स ये छानने के लिए हम किचन में आ गए थे। तो यहाँ देखिए एक साइड खिचड़ी चढ़ा हुआ है, एक साइड हम लोग चिप्स छान दिए, मतलब हम छान दिए। और उसके बाद पौने तीन होने को आ गया, यहाँ पर आरवी सो रही थी तो हम लोग सोचे कि चलो फटाफट खा लेते हैं, पर ऐसा नसीब कहाँ। तभी आरवी मैडम मेरी बिटिया रानी उठ गई और उसको देख के हम फिर से किस्सी वगैरह करने लगे। इसको हम बहुत परेशान करते हैं। फिर हम लोग सोचे कि चलो खिचड़ी खा लेते हैं और खिचड़ी आज इतना टेस्टी था, इतना टेस्टी कि हम दो दो बार खाएं। आरवी को बेड पर बैठा दिया, पर ये मैडम बेड पे कहाँ रहने वाली। इसका कहना है तुम लोग नीचे तो हम भी नीचे। फिर इसको नीचे बैठा कर ही हम लोग सोचे कि चलो यार अब भूख बर्दाश्त नहीं हो रहा, अब हम लोग खा ही लेते हैं और मिट्ठू को भी खिला देंगे। फिर खाने के बाद सारा काम करने के बाद डॉगी वोगी को खाना देने के बाद हम छत पर आ गए थे रील्स बनाने के लिए, पर ऐसा लुक में कैसे बनाएं तो आगे का वीडियो शूट नहीं कर पाए। प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, प्लीज़ सब्सक्राइब।